और दोस्तों, आप देख रहे हो राइट स्टाइल टेक। चलिए दोस्तों let's get started with today's tech news और दोस्तों, आज भी आपके लिए गर्मा गर्म टेक्नोलॉजी से रिलेटेड टेक खबरें लेके आए। और दोस्तों, आज तो कमाल हुआ, इतनी सारी खबरें हैं, मैं आपको सब बताऊँगा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए। हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँगे जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं और हम वीडियो रोज अपलोड करते हैं। और दोस्तों, आज मैंने आपको बताया हमारा हमारा जो नया अनबॉक्सिंग आने वाला दो से तीन दिन में, उस वो अनबॉक्सिंग होगा on Mi smart band four. वो मैंने बताया ट्रेलर एक ही है दोस्तों, वो वीडियो मैंने डाला है, उसकी लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और हमारे जो भी लेटेस्ट वीडियोस है उन सभी की लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। So if you are interested you can go in description and watch it. So रुके क्यों है, चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, जो पहली खबर है वो है मीजू की तरफ से। मीजू 17 सीरीज ऑफिशियल हो गए दोस्तों, ग्लोबली ये Launch हो गए और इसके यहाँ पर प्राइस, इसके फुल स्पेसिफिकेशंस भी आ गए। सो पहले बात करते हैं स्पेसिफिकेशंस की। सो दोस्तों, मीजू 17 में आपको एक 6.6 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी होगी और इसमें आपको पंच होल कैमरा मिलेगा और उसमें उस पंच होल में आपको 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा और nineteen is to five to nine का एस्पेक्ट रेशियो है। और जो स्क्रीन है दोस्तों वह H D R ten plus को सपोर्ट भी करती है। और इसमें आप दोस्तों आपको 64 मेगापिक्सल का Sony I M X six eighty six का प्राइमरी सेंसर मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस मिलेगा दोस्तों। और कैमरा भी दोस्तों काफ़ी अच्छे है। और इसके आ, दोस्तों इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि मीजू 17 सीरीज दोनों भी स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 865 का चिपसेट देखने को मिलेगा, ट्वेल्व जीबी की रैम होगी, L P D D R five का सपोर्ट होगा दोस्तों। और दोनों भी स्मार्टफोन में आपको 4500 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलेगी और 30 वॉट की फास्ट वायर चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा और 27 वॉट की वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा दोस्तों। और दो इसमें आपको फ्लाइम 8.1 मिलेगा और Android 10 out of the box मिलेगा दोस्तों। सो, पहले बात करते प्राइस, अब बात करते हैं इसके प्राइस की, लेकिन उससे पहले मीजू 17 में आपको ग्रीन, ग्रे और वाइट कलर्स मिलते हैं दोस्तों फॉर प्री ऑर्डर। और इसका जो एट जी बी वेरिएंट है, eight G B one twenty eight G B, उसकी प्राइस है रुपीज़ रुपीज़ ने दोस्तों C N Y three six nine nine. और जो eight G B two fifty six G B का वेरिएंट है उसकी प्राइस है C N Y three nine nine nine. और दोस्तों मीजू सेवनटीन प्रो ये ये जो स्मार्टफोन है दोस्तों उसकी प्राइस है rupees C N Y four two nine nine for the twelve G B two fifty six G B variant. और सॉरी सॉरी दोस्तों for the eight G B two eight G B one twenty eight G B की वेरिएंट की प्राइस है rupees C N Y four two nine nine. और जो दोस्तों twelve G B two fifty six G B वाला वेरिएंट है उसकी प्राइस है दोस्तों फोर टू नाइन नाइन। और दोस्तों मैंने आपको सारे स्पेक्स तो बता दिए, इसके ऊपर हम वीडियो जरूर करेंगे, सो स्टे ट्यून्ड।
दोस्तों, अगली खबर है वीवो की तरफ़ से। Vivo iQOO Z one is the first phone with Dimensity 1000 plus processor. जी हाँ दोस्तों, वीवो ने ट्वीट डाल दिया है कि उनका जो iQOO Z1 होगा उसमें first process first time use किया जाएगा डायमेंसिटी 1000 प्लस का प्रोसेसर। सो, अब ये जब Launch होगा तो इसके फुल स्पेक्स आ जाएँगे, लेकिन इसमें आपको 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट की स्क्रीन मिलेगी, मीडियाटेक 1000 प्लस का प्रोसेसर मिलेगा, डायमेंसिटी 1000 प्लस दोस्तों। और H D R ten plus का प्रोटेक्शन भी होगा दोस्तों। सो, जब iQOO Z1 launch होगा सो इसमें आपको मीडियाटेक 1000 प्लस का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगली खबर है ऑनर की तरफ़ से नहीं, हुआवी की तरफ़ से। Honor 9X Pro, Honor 9X India में ऑलरेडी Launch हो हो चुका है और इसका बड़ा भाई 9X Pro launch हो रहा है in India on May twelve दिया दोस्तों। और इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस भी आ गए। सो ऑनर 9X Pro में आपको किरिन 810 का प्रोसेसर मिलेगा दोस्तों, और इसमें आपको popup camera, popup selfie camera मिलेगा जैसे ऑनर 9X में था। और प्राइस दोस्तों फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में हो सकती है। और 9X Pro में आपको 6.59 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, किरिन 810 का प्रोसेसर होगा, सिक्स जी बी की रैम होगी और एक्सपांडेबल स्टोरेज दोस्तों होगी। इसमें ट्रिपल कैमराज होंगे, 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दोस्तों आपको मिलेगा और 16 मेगापिक्सल का पॉपअप सेल्फी कैमरा मिलेगा, 4000 मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगी, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर होगा दोस्तों, यूएसबी टाइप सी पोर्ट होगा, फिर 3.5 एम जैक होगा दोस्तों इसमें। सो, ये Launch हो रहा है ग्लो इंडिया में दोस्तों ऑन मे ट्वेल्व। वैसे, वैसे दोस्तों हमारी टेक न्यूज कैसी लग रही है? अगर अच्छी लग रही लाइक करना ना भूले, क्योंकि हम आपके लिए वीडियोस रोज करते हैं। सो इसी बात पे लाइक करना। और दोस्तों अगली खबर है शाओमी की तरफ से, रेडमी की तरफ से। MIUI 12 global launch expected है to be on May nineteen. जी हाँ दोस्तों, शाओमी ने ट्वीट डाल दिया कि उनका MIUI 12 expected है to launch on globally launch on May nineteen. So इसमें आपको बहुत सारे नए नए फीचर्स मिलेंगे दोस्तों। और मैंने एक वीडियो में इसकी लिस्ट बताई है कि कौन से कौन से स्मार्टफोन को एक मिलने वाला है। हमारी एक टेक न्यूज में मैंने आपको ये पूरी लिस्ट बताई है, सो वो टेक न्यूज आप जाके जरूर देख सकते हैं, क्योंकि मैं अब इसमें वापस से वो लिस्ट नहीं बताऊंगा क्योंकि दोस्तों वो लिस्ट काफी लंबी है, यानी कि बहुत सारे स्मार्टफोन को MIUI 12 का अपडेट मिलने वाला है और शायद ये जा सकता है, इसका एक्सपेक्टेड है global launch to be on May nineteen. और दोस्तों अगली भी खबर रेडमी की तरफ से, Xiaomi Mi 30 watt wireless charger with built in cooling fan launch हो गया ग्लोबली और इंडिया में दोस्तों, इंडिया में Launch हो गया। इसकी प्राइस है रुपीज one thousand nine hundred ninety nine और ये 30 वॉट का वायरलेस चार्जर है दोस्तों। और इसके, इसकी जो प्राइस है वो तो मैंने आपको बता दी है। और इसके बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर भी आपको मिलते हैं। 18 वाट की चार्जिंग का सपोर्ट भी है दोस्तों इसमें। और ये एप्पल और सैमसंग के फोन्स को सपोर्ट भी करता है दोस्तों। सो ये जो फास्ट चार्जिंग है दोस्तों wireless charger with built in cooling fan launch हो गया इन इंडिया और ये काफ़ी एक्साइटिंग लग रहा है दोस्तों। और दोस्तों, अगली भी खबर है Xiaomi की तरफ़ से, यानी Redmi की तरफ़ से, Mi Box 4K इसके हम कितनी बात करें दोस्तों, Launch हो गया इंडिया में दोस्तों at rupees three thousand four hundred ninety nine दोस्तों। और इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस मैं आपको बता देता हूँ। सो इस, इस इसमें आपको दोस्तों काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे। एक जीबी की इंटरनल स्टोरेज होगी टू टू जीबी की रैम होगी दोस्तों। फोर के स्ट्रीमिंग आप कर सकते हो। एच डी आर टेन का सपोर्ट भी होगा दोस्तों इसमें। और ये सपोर्ट करेगा नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम वीडियो को भी। और पैचवॉल का इंटरफेस होगा दोस्तों इसमें। और एंड्रॉयड टीवी होगा और एंड्रॉयड नाइन होगा। और दोस्तों इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी मिलेंगे और ये Launch हो गए इन इंडिया और 4K दोस्तों इसमें आपको मिलेगा। और ये इसकी प्राइस है rupees three thousand four hundred and ninety nine. दोस्तों अगली भी खबर है Xiaomi की तरफ़ से, यानी रेडमी की तरफ़ से। रेडमी की तरफ़ से दोस्तों काफ़ी सारी खबरें आ रही है। सो दोस्तों अगली खबर है Xiaomi की तरफ़ से Xiaomi Mi Truly wireless earphones TWS 2 दोस्तों ये दूसरा वर्जन है, ये Launch हो गए in India at rupees four thousand four hundred and ninety nine दोस्तों। इसमें काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स है और प्राइस दोस्तों ठीक ठाक रखी है Xiaomi ने। सो, दोस्तों और मैं इसके कुछ आपको स्पेसिफिकेशंस बता दूं। सो, इसमें आपको 14.2 mm का ड्राइवर मिलेगा, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट होगा दोस्तों, और नॉइस कैंसिलेशन का भी सपोर्ट होगा, और voice calls with the earphones आप कर सकते हो। 250 मिलियन की बैटरी मिलेगी दोस्तों इसमें आपको, और काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स मिलेंगे। गूगल असिस्टेंट, अलेक्सा और सीरी भी सपोर्टेड है दोस्तों इसमें, और बैटरी भी दोस्तों काफ़ी अच्छी है, और इसकी प्राइस दोस्तों काफ़ी अच्छी रखी उन्होंने at rupees four thousand four hundred and ninety nine. और दोस्तों अगली भी खबर है Xiaomi की तरफ से, यानी Redmi की तरफ से, Mi 10 5G। इसकी तो दोस्तों क्या बताऊं, बहुत लोग कब से इसकी बात कर रहे हो, और, और दोस्तों आज ये Launch हो गया इन इंडिया और इसके यहाँ पर फुल स्पेक्स आ गए। मैं आपको इसके फुल स्पेक्स आज की टेक्नोलॉजी में बताने वाला हूँ। सो, लेकिन दोस्तों स्पेक्स बताने से पहले बात करते हैं इसकी प्राइस की। सो, इसका जो टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला ऑप्शन है उसकी प्राइस है rupees fifty four thousand nine hundred ninety nine दोस्तों। सो, और इसमें आपको three thousand rupees three thousand का कैशबैक भी मिलता है दोस्तों। और अब बात करते हैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स की। सो Mi 10 में आपको 6.67 इंच का एक एंड्रॉयड फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगा दोस्तों एंड्रॉइड टेन और MIUI eleven out of the box देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसमें आपको बहुत 1120 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलेगी, जो एक काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है दोस्तों। और स्नैपड्रैगन 865 का प्रोसेसर मिलेगा लिक्विड कूल 2.0 वेपर चैम्बर का टेक्नोलॉजी भी मिलेगा एट जीबी की रैम होगी L P D D R five की रैम है दोस्तों, और O I S optical image stabilization भी आपको मिलेगा हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलेगा दोस्तों थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलेगा with 120 degree field of view और इसमें आपको टू मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिलेगा और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलेगा। ट्वेंटी मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिलेगा दोस्तों और ए आई टू पॉइंट ओ मिलेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे जैसे कि U F S three point one का स्टोरेज टाइप मिलेगा एंड्रॉइड टेन तो मैंने आपको बता दिया ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन का सपोर्ट होगा यूएसबी टाइप सी का भी सपोर्ट होगा दोस्तों, और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होगा, और three point five M M jack दोस्तों होगा, और इसमें आपको four thousand seven hundred eighty milliampere की बैटरी मिलेगी थर्टी what thirty watt की फास्ट वायर चार्जिंग मिलेगी, और वायरलेस चार्जिंग भी तो दोस्तों थर्टी वॉट की मिलेगी। और टेन वॉट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी दोस्तों होगा और इसका जो वेट है वो है two hundred eight grams. So Mi ten दोस्तों Launch हो गया, प्राइस भी दोस्तों काफ़ी अच्छी आई है और ये दो कलर वेरिएंट्स में आता है दोस्तों, एक है ब्लैक और एक है ग्रीन। सो, अब मैंने इसको फुल स्पेक्स आपको बता दिए और ये Launch हो गया इन इंडिया। और दोस्तों अगली भी खबर है रेडमी की तरफ़ से। Redmi K thirty five G का speed edition launch date set हो गई फॉर मई इलेवेंथ और इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस भी दोस्तों आ गए, लेकिन दोस्तों ये Launch हो रहा है globally on May eleventh in China. So अब थोड़े स्पेसिफिकेशंस की बात कर देते हैं। सो सिक्स जीबी की रैम मिलेगी दोस्तों इसमें और twenty megapixel plus two megapixel का सेल्फी कैमरा मिलेगा, डुअल सेल्फी कैमराज है दोस्तों इसमें आपको। और भी काफी सारे फीचर्स मिलेंगे जैसे कि six point six six seven inch का एलसीडी डिस्प्ले मिलेगा, लेकिन इसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलेगी जो काफी अच्छी है। सिक्स जीबी की रैम मिलेगी, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज मिलेगी और sixty four megapixel plus eight megapixel plus five megapixel का कैमरा मिलेगा दोस्तों और three point five M jack भी होगा, यूएसबी टाइप सी पोर्ट भी होगा दोस्तों और जीपीएस एनएफसी का सपोर्ट भी दोस्तों होगा और सारे सेंसर्स भी मिलेंगे दोस्तों। इसका जो वेट है वो है two hundred and eight grams. So दोस्तों ये अब Launch हो रहा है और इस दोस्तों इसमें बहुत अच्छे अच्छे प्रोसेसर्स मिलेंगे। ऐसा कहा जा रहा है दोस्तों कि स्नैपड्रैगन 768G का प्रोसेसर होगा, 768 जी हाँ दोस्तों। और ये अभी तक अनाउंस तो नहीं हुआ है लेकिन हो सकता है दोस्तों। और एंड्रॉइड 10 आपको मिलेगा मी Redmi K thirty five G speed edition में और इसकी Launch सेट हो गई है फॉर मई इलेवन।
और दोस्तों, अगली खबर है सैमसंग की तरफ़ से। सैमसंग गैलेक्सी A20s को स्टार्ट हो गया है रिसीविंग एंड्रॉइड 10 का update with one U I two point O so अगर आपके पास है गैलेक्सी A20s तो अपडेट कीजिए, आपको एंड्रॉइड 10 मिलेगा one U I two point O का अपडेट मिलेगा। और दोस्तों, काफ़ी सारे, और काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे दोस्तों, और मार्च एंड 2020 का सिक्योरिटी पैच मिलेगा सैमसंग गैलेक्सी A20s में। दोस्तों, अगली खबर है सोनी की तरफ़ से। सोनी एक्सपीरिया 10 और एक्सपीरिया 10 प्लस ये Launch हुए थे लास्ट ईयर और लास्ट ईयर के फ्लैगशिप थे और इनको स्टार्ट हो गया मिलना Android 10 Android 10 rolling out start हो गया फॉर बोथ द डिवाइसेस और मार्च का सिक्योरिटी पैच दोस्तों सो अपडेट कीजिए जाकर और आपको एंड्रॉइड 10 मिलेगा for both the smartphones Xperia 10 और एक्सपीरिया 10 प्लस और भी दोस्तों काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे और मार्च 2020 का सिक्योरिटी पैच का अपडेट भी मिलेगा दोस्तों। और दोस्तों अगली खबर है मोटोरोला की तरफ़ से। मोटोरोला रेजर 2019 फाइनली जा चुका है सेल में दोस्तों इन इंडिया। सो मोटो अब जा चुका है ये सेल में और इसके स्पेसिफिकेशन भी ठीक ठाक है और प्राइस है rupees one lakh twenty four thousand nine hundred ninety nine और सिक्स पॉइंट टू इंच का फोल्डेबल स्क्रीन मिलता है दोस्तों। इसमें फोल्डेबल स्मार्टफ़ोन है, स्नैपड्रैगन सेवन टेन का प्रोसेसर है, सिक्स जीबी की रैम है और वन ट्वेंटी जीबी की स्टोरेज है। सो ये फाइनली जा चुका है ऑन सेल इन इंडिया। दोस्तों अगली खबर है रेडमी की तरफ़ से। मी नोट 10 को स्टार्ट हो गया रिसीविंग एंड्रॉइड 10 का अपडेट। सो अगर आपके पास है मी नोट 10 सो जाइए अपडेट कीजिए, आपको एंड्रॉइड 10 मिलेगा। और ये Launch हुआ था लास्ट ईयर विद 108 मेगापिक्सल कैमरा और काफी अच्छे स्पेक्स भी है दोस्तों। सो आप जाके अपडेट कीजिए, आपको बहुत सारे नए नए फीचर्स मिलेंगे और एंड्रॉइड 10 मिलेगा। और दोस्तों अगली खबर है रियलमी की तरफ़ से। Realme X3 Pro with Snapdragon 865 का चिपसेट स्पॉट हो गया अंतुतु स्कोर और इसके लीक हो गए दोस्तों। और इसका जो अंतुतु स्कोर है वो सुनकर आप बहुत मतलब बहुत एक्साइट हो जाओगे, आपको लगेगा ये कैसे अंतुतु स्कोर है। जी हाँ दोस्तों, इसके अंतुतु स्कोर सिक्स लाख से भी ज्यादा है। सिक्स लाख यानी कि इसमें बहुत अच्छा प्रोसेसर मिलेगा। और इसके अभी तक स्पेसिफिकेशंस तो लीक नहीं हुए हैं, लेकिन जो थोड़े से स्पेक्स आ गए वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको दोस्तों स्नैपड्रैगन 855 प्लस का चिपसेट मिलेगा, 865 नहीं है या 865 प्लस प्रोसेसर भी नहीं है दोस्तों। और 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। और, और इसके अभी तक फुल स्पेक्स नहीं है, लेकिन Realme X3 Pro दोस्तों बहुत एक्साइटेड लग रहा है, उसके अंतुतु स्कोर सिक्स लाख से भी ज्यादा है। और दोस्तों अगली भी खबर है Realme की तरफ से। Realme X3 super zoom officially confirmed हो गया इन इंडिया और ये इंडिया में Launch तो दोस्तों जरूर होगा X3 super zoom. और ये दोस्तों कंपनी ने कंफर्म कर दिया। और X3 super zoom में आपको 60x का जूम मिलेगा और स्टारी मोड मिलेगा। सो, अब इसके फुल स्पेक्स तो नहीं है, लेकिन इसमें आपको 4200 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलेगी और 30 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट होगा। और शायद इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिले, primary camera. So Realme X2 दोस्तों काफ़ी अच्छा लग रहा है। एक्स थ्री दोस्तों एक्स टू नहीं, और एक्स थ्री पूरी सीरीज़ दोस्तों बहुत ही अच्छी लग रही है। और दोस्तों अगली खबर है रेडमी की तरफ़ से। रेडमी 10X के स्पेसिफिकेशंस लीक हो गए। रेडमी 10X दोस्तों स्पॉट किया गया ऑन गूगल प्ले कंसोल और इसमें आपको हीलियो जी सेवेंटी का प्रोसेसर फोर जीबी की रैम दोस्तों मिलेगी दोस्तों, ये तो अब कंफर्म्ड हो गया है। और शायद इसमें आपको माली जी फिफ्टी टू का जीपीयू चिपसेट मिले हीलियो जी सेवेंटी का चिपसेट मिले, जो एक काफ़ी अच्छा नया चिपसेट है दोस्तों, और फोर जी बी की रैम मिले दोस्तों। सो रेडमी टेन एक्स शायद दोस्तों इंडिया में भी जल्द Launch हो जाए और इसमें आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगी दोस्तों। सो रेडमी टेन एक्स काफ़ी एक्साइटेड लग रहा है। और दोस्तों अगली खबर है रियलमी की तरफ़ से। रियलमी नार्जो 10 आएगा इंडिया में विथ हीलियो जी एटी का प्रोसेसर। अब दोस्तों कंफर्म्ड है मीडियाटेक का हीलियो जी एटी का प्रोसेसर होगा रियलमी नार्जो 10 में, और ये इंडिया में Launch होने वाला है मई इलेवन दोस्तों। और इसके अभी तक स्पेसिफिकेशंस तो पूरे नहीं आए, लेकिन ये नार्जो 10 और नार्जो 10 है इंडिया में Launch होने वाले हैं ऑन मई इलेवेंथ। और शायद इसमें आप नार्जो 10 के स्पेसिफिकेशंस थोड़े बता देता हूँ। सो 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलेगा, 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलेगी और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा। और ये 12:30 पी एम को Launch होने वाले हैं ऑन मई इलेवन दोस्तों। सो जब इसके फुल स्पेक्स आ जाएँगे सो हम इसके ऊपर वीडियो तो दोस्तों ज़रूर करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड। और दोस्तों आज की टेक न्यूज़ होती है खत्म। और आज की टेक न्यूज़ आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी लाइक करना प्लीज दोस्तों। And stay tuned and friends, stay safe, stay at home. Thanks for watching and always keep smiling, keep smiling and keep smiling.